Hello everyone, welcome to my YouTube channel. ये एक टाइम ट्रेवलिंग सीरीज है, तो अगर आपने इसके प्रीवियस एपिसोड नहीं देखे तो पहले आप उन्हें देख लीजिए, उसके बाद इस एपिसोड को कंटिन्यू कीजिएगा। एपिसोड के स्टार्ट में सुन और ओंगसा को दिखाया जाता है जो कि बस का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन ओंगसा काफ़ी ज़्यादा दुखी था। और फिर वह सुन से पूछता है, जब तुम यहाँ पर टाइम ट्रेवल करके आए थे तब तुम्हें कैसा फील हुआ था? तो इस पर सुन कहता है, जैसा कि अभी तुम्हें फील हो रहा है। तो इस पर ओंगसा कहता है, तुम काफ़ी ज़्यादा शोक थे ना? सुन कहता है, हाँ मैं बहुत ही ज़्यादा शोक में था, लेकिन उस वक्त जब मैं यहाँ पर पहुँचा था तो मैं तुमसे मिल गया था और तुम्हें देखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा रिलीफ फील हुआ था, और अब तो मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। और जब मुझे इन सब के बारे में पता चला था तो मुझे लगा कि टाइम ट्रेवल करना इतना ज़्यादा बुरा तो नहीं है, लेकिन जब हम लोग पहली बार मिले थे तब तुम तो मुझे पुलिस स्टेशन ही लेकर चले गए थे। ओंगसा कहता है, वो मैं काफ़ी ज़्यादा डर गया था। सुन कहता है, कोई बात नहीं, तुम जितना वक्त लेना चाहो उतना ले सकते हो, क्योंकि तुम्हें भी इन सब चीज़ों को समझने में थोड़ा तो वक्त लगेगा ही। ओंगसा कहता है, क्या मैं आज रात तुम्हारे साथ तुम्हारे रूम में रह सकता हूँ? सुन कहता है, बिल्कुल नहीं, कल तुम्हारा एग्ज़ाम है, इसलिए तुम्हें वापस जाकर अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी चाहिए, और इस बारे में तो हम लोग बाद में भी बात कर लेंगे। तो इस पर ओंगसा कहता है, जब हम दोनों साथ में थे तो क्या तुम हमेशा इसी तरीके से मुझसे ये सब बातें किया करते थे? तो इस पर सुन कहता है, हाँ, क्योंकि तुम दोनों ही बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो। तो इस पर ओंगसा कहता है, क्या मैं हमेशा तुम्हारी बात मानता था? सुन कहता है, तुम्हें अब घर चले जाना चाहिए और इस बारे में ज़्यादा मत सोचो। तो इस पर ओंगसा कहता है, हाँ, और तुम भी इस बारे में ज़्यादा मत सोचो। सुन कहता है, ठीक है, तुम चिंता मत करो। ओंगसा कहता है, मैं तुम्हारी कैसे चिंता ना करूँ, क्योंकि मुझे तो हमेशा तुम्हारी चिंता लगी ही रहती है, मुझे तुम्हें प्रोटेक्ट भी तो करना होता है। और तभी वहाँ पर बस आ जाती है, तो ओंगसा बस में बैठकर वहाँ से चला जाता है, लेकिन वह काफ़ी ज़्यादा दुखी था और जितने भी पल उसने और सुन ने साथ मिलकर बिताए थे वह उन्हीं के बारे में सोचने लगता है और ये सब सोचकर वह काफ़ी ज़्यादा रोने लगता है। नेक्स्ट डे सुन आगे जो भी कुछ होने वाला है उसके एक स्ट्रेटजी बनाता है और फिर कहता है, मैं बस यहाँ पर एक वीक और रुकूंगा। और जब सुन नान के स्टोर पर वर्क कर रहा था तभी वहाँ पर ओंगसा और ओंगसा के फ्रेंड आ जाते हैं। सुन उनसे एग्जाम के बारे में पूछता है तो वो लोग तो उसी की तारीफ़ करने लगते हैं। मोंगकोन तो कहता है, मैं तो इससे ज़्यादा पहले अपने एग्ज़ाम में कभी कॉन्फिडेंट नहीं था। और ओम खाना दिखाते हुए सुन से कहता है, प्लीज़ आप हमारी तरफ से ये गिफ्ट एक्सेप्ट कर लीजिए। सुन कहता है, तुम्हें ये सब बाय करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। तो इस पर ओंगसा कहता है, हम लोग बस हमें पढ़ाने के लिए thank you कहना चाहते हैं। तो फिर सुन कहता है, तुम्हें ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं थी।
तो इस पर मोंगकोन कहता है कोई बात नहीं, ये तो बस हमारी तरफ से एक छोटा सा गिफ्ट है। तभी ना कहती है छोटा सा गिफ्ट, इसको खरीदने के लिए मैंने अपनी सारी सेविंग मनी खर्च कर दी। तो फिर ओम कहता है हे तुम ये सब क्यों कह रही हो? और ये सब सुनकर सुन काफ़ी ज़्यादा मुस्कुराने लगता है। अब जब वे लोग खाना खाने लगते हैं तो मोंगकोन और ओम काफ़ी ज़्यादा लवी डवी बन रहे थे और उनको देखकर सुन थोड़ा सा उदास हो जाता है और ये सब ओंगसा भी नोट कर लेता है। और फिर ओम उठकर सुन से कहता है जब सभी लोग यहाँ पर हैं तो मैं अपने फ्रेंड्स के भी यहाँ पर कुछ कहना चाहता हूँ। और यह कहकर ओम सुन को वो करता है और फिर उन्हें पढ़ाने के लिए thank you कहता है। ये सुनकर सुन स्माइल करने लगता है और फिर ओम सुन से कहता है प्लीज़ आप कुछ अच्छे वर्ड्स कहिए ना। तो इस पर सुन कहता है मैं क्या कहूँ? ओम कहता है आप कुछ भी कह सकते हैं। सुन उठकर उन सभी को पहले तो thank you कहता है और फिर वह ऐसे बात करता है जैसे वह उन लोगों को गुड बाय कह रहा हो। और फिर वह उनसे कहता है आप सभी लोग खुश रहिएगा। और वह ओंगसा की तरफ देखकर कहता है और सभी लोग अपना ध्यान भी रखिएगा। तो इस पर ओम कहता है ऐसा लग रहा है जैसे आप अच्छे वर्ड नहीं हम लोगों को गुड बाय कह रहे हो। तभी नान कहती है ये दुनिया गोल है तो तुम लोग तो मिलते ही रहोगे और अब ये बड़ा हो चुका है तो इसे बहुत सारे काम भी है। लेकिन ओंगसा सुन को देखकर काफ़ी ज़्यादा दुखी था। डिनर के बाद वो लोग बाहर बैठे हुए थे और ओंगसा सुन से इस दुनिया के स्वान के बारे में बात करते हुए कहता है क्या हम दोनों एक ही उम्र के हैं? तो इस पर सुन हाँ कहता है। ओंगसा कहता है क्या तुम उससे मिल चुके हो? सुन हाँ कहता है। ओंगसा सुन से कहता है एक बार तुमने मुझसे कहा था कि तुम्हें जाना होगा, तो क्या तुम अपनी दुनिया में जाने की बात कर रहे थे? तो इस पर सुन हाँ कहता है और कहता है मुझे नहीं पता कि मैं यहाँ पर कैसे आया, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं वापस कैसे जाऊँगा। लेकिन एक बात के लिए तो मैं श्योर हूँ कि जब वक्त आएगा तो मैं यहाँ से चला जाऊँगा। ओंगसा कहता है तुम यहाँ पर कुछ बदलने के लिए आए हो? तो इस पर सुन कहता है हाँ, और शायद कुछ सीखने के लिए भी। ओंगसा कहता है क्या सीखने के लिए आए हो? सुन कहता है जब हम लोग पहली बार मिले थे तब ये सब तुम्हारे लिए कितना ज़्यादा मुश्किल हो गया होगा ना, और मुझे भी प्रिटेंड करना पड़ा कि मैं तुम्हें नहीं जानता, लेकिन मैं नहीं चाहता कि ये सब तुम्हें भी सहन करना पड़े। ओंगसा कहता है क्या कुछ और चीज़ें भी हैं जो तुम मुझसे छुपा रहे हो ताकि हम दोनों एक दूसरे से ना मिले? तो इस पर सुन कहता है ओंगसा प्लीज़ मुझे थोड़ा सा वक्त दे दो, उसके बाद मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। ओंगसा सुन का हाथ पकड़ता है और फिर कहता है कोई बात नहीं, मैं समझ सकता हूँ। इसके बाद जब वे लोग घर लौट रहे होते हैं तभी ओंगसा सुन से पूछता है क्या तुम्हें कहीं जाना है, क्योंकि मैं तुम्हें कहीं लेकर जाना चाहता हूँ। सुन कहता है और अगर मैं मना करना चाहूँ तो? ओंगसा कहता है बिल्कुल भी नहीं, I am sure तुम्हें वो जगह बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो फिर सुन भी हाँ कह देता है। फिर ओंगसा सुन को आउटडोर मूवी के लिए लेकर आता है और फिर वह सुन से कहता है मैंने हमारे क्लब टीचर को इस आउटडोर मूवी के लिए एडवाइस किया था और मुझे उम्मीद नहीं थी उन्होंने मेरी एडवाइस मान भी ली और मैं एक और आउटडोर मूवी करने वाला हूँ जो कि 14 मार्च को होने वाली है। यह सुनकर सुन कहता है 14 मार्च, और यह कहकर वह चुप हो जाता है क्योंकि इसी दिन ओंगसा ने स्वान को अपना बॉयफ्रेंड बनने के लिए पूछा था। ओंगसा सुन से पूछता है क्या तुम्हें ये पसंद आई? तो इस पर सुन हाँ कहता है और फिर वो दोनों मूवी देखने लग जाते हैं। लेकिन सुन का ध्यान तो ओंगसा की तरफ ही था और वह उन सब चीज़ों के बारे में सोचने लगता है जब ओंगसा स्वान को यहाँ पर पहली बार मूवी के लिए लेकर आया था। और जब वे लोग घर लौट रहे थे तो सुन गाना गुनगुनाने लगता है। ओंगसा पूछता है तुम क्या गुनगुना रहे हो? तो इस पर सुन कहता है अगर मैं तुम्हें बता भी दूंगा तो तुम्हें इसका पता नहीं चलेगा क्योंकि ये गाना अभी तक बना ही नहीं है। तो इस पर ओंगसा कहता है लेकिन फिर भी मैं जानना चाहता हूँ। तो फिर सुन गाने का नाम बता देता है। ओंगसा कहता है तो इसका मतलब सिंगर से भी पहले इस म्यूजिक को सुनने वाला पहला पर्सन मैं हूँ। तो इस पर सुन हाँ कहता है और फिर सुन गाना गुनगुनाने लगता है और ओंगसा सुन के शोल्डर पर सर रखकर उस सॉन्ग को फील करने लगता है। नाइट में जब ओंगसा और सुन साथ में सो रहे थे तभी सुन को प्रेजेंट वाले ओंगसा का एक्सीडेंट दिखता है। वह काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और वह घबरा कर उठ जाता है और रोने लग जाता है। तभी ओंगसा भी उठ जाता है और वह सुन से कहता है सुन क्या हुआ? सुन कुछ नहीं बोलता और बस ओंगसा को हक करके रोने लग जाता है। ओंगसा कहता है कुछ नहीं हुआ, बस एक बुरा सपना है। ओंगसा कहता है प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाना। ओंगसा कहता है मैं यही हूँ, मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाऊँगा। सुन काफ़ी ज़्यादा रोने लगता है और ओंगसा सुन को कंसोल करने लगता है। फिर सुन ओंगसा को बताता है कि उनके 10th anniversary के दिन ओंगसा का काफ़ी ज़्यादा सीरियस कार एक्सीडेंट हो गया था। उसकी हालत बहुत ही ज़्यादा सीरियस हो गई थी और उस दिन जब वह टाइम ट्रेवल करके यहाँ पर आया था उस दिन भी ओंगसा नहीं उठा था और डॉक्टर ने तो उन लोगों से ये भी कह दिया था शायद ही ओंगसा बच पाए। यह सब सुनकर ओंगसा सुन से कहता है तो इसका मतलब मैं मर जाऊंगा? सुन कहता है नहीं, बिल्कुल भी नहीं, तुम बिल्कुल नहीं मरोगे, तुम बिल्कुल ठीक रहोगे क्योंकि हम जो भी कुछ हुआ था उसे बदल कर ही रहेंगे। ओंगसा कहता है लेकिन हम लोग कैसे बदलेंगे? सुन कहता है अगर उस दिन तुम मूवी देखने नहीं जाओ तो तुम मुझसे नहीं मिलोगे और ना ही हम दोनों एक दूसरे को जानेंगे और ना ही हम एक दूसरे को डेट करेंगे, तो हम दोनों को एनिवर्सरी भी नहीं मनानी पड़ेगी। अगर ये सब हो गया जो भी कुछ हुआ था वो तुम्हारे साथ नहीं होगा। ओंगसा कहता है लेकिन तुम मुझे उस दिन घर पर भी तो रोक सकते हो। सुन कहता है लेकिन अगर हमारी एनिवर्सरी के दिन ये सब फिर से हो गया तो?
ओंगसा कहता है, हमारी एनिवर्सरी तो बस एक कोइंसिडेंस भी तो हो सकता है। सुन कहता है, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इसीलिए तो यहाँ पर आया हूँ ताकि मैं जो भी कुछ हुआ था उसे बदल सकूँ। ओंगसा कहता है, तुम टाइम ट्रेवल करके इसीलिए वापस आए हो ताकि तुम मुझे केयरफुल रहने के लिए फ़ोन कर सको। सुन कहता है, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम किसी मुसीबत में पड़ो, और एक बार प्लीज़ मेरी बात पर विश्वास करके देखो, हम दोनों को नहीं मिलना चाहिए और ना ही हमें डेट करना चाहिए। यह कहकर सुन काफ़ी ज़्यादा रोने लग जाता है और फिर सुन ओंगसा से कहता है, ओंगसा तुम्हें याद है उस दिन जब तुमने मुझे मूवी के लिए इनवाइट किया था, तब तुम सिर्फ वहाँ अकेले ही जाओगे क्योंकि तुम वहाँ पर मुझसे मिलोगे। तो इस पर ओंगसा कहता है, इसीलिए तुमने मेरे साथ मूवी देखने के लिए मना कर दिया था। सुन कहता है, हाँ, क्योंकि उस दिन हम दोनों पहली बार मिलेंगे, लेकिन अगर तुम मूवी देखने ही नहीं जाओगे तो हम दोनों नहीं मिलेंगे। ओंगसा कहता है, अगर हम दोनों एक दूसरे से मिल जाए लेकिन एक दूसरे को डेट ना करे, बस फ्रेंड्स बनकर रह जाए तो। इस पर सुन कहता है, तुम्हें लगता है कि ये सब हो पाएगा? ओंगसा कहता है, सुन मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। अगर मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस करूँगा तो। जब हम दोनों एक साथ थे तो तुम्हारी लाइफ कैसी थी? क्या हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा खुश थे? तो यह सुनकर सुन काफ़ी ज़्यादा रोने लगता है और फिर कहता है, हाँ हम दोनों बहुत ज़्यादा खुश थे, लेकिन तुम्हें इस तरीके से रोज़ तिल तिल मरते हुए देखना भी मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा पेनफुल है। फिर हमें प्रेजेंट में दिखाते हैं जब ओंगसा बेड पर था तो सुन ओंगसा को देखकर काफ़ी ज़्यादा रो रहा था और यह सब सुनकर ओंगसा भी रोने लग जाता है। तो सुन ओंगसा को हक कर लेता है। ओंगसा सुन से कहता है, सुन मैं ये सब नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता। सुन कहता है, ओंगसा चाहे तुम किसी भी दुनिया में रहो लेकिन मेरे लिए वो भी काफ़ी है। सुन जब अपने रूम में था तब वह कैलेंडर की तरफ देख रहा था जिसमें सिर्फ उसके जाने के 4 दिन और बचे थे और ये सब सोचकर सुन काफ़ी ज़्यादा परेशान था। अगले दिन वह नान के पास आता है और उससे कहता है कि वह जॉब छोड़ रहा है। नानी यह सुनकर कहती है, क्या हुआ, तुम रिजाइन क्यों कर रहे हो? सुन कहता है, क्योंकि मेरे जाने का वक्त हो गया है। नान पूछती है, तुम कहाँ जा रहे हो? सुन कहता है, बस यहाँ से बहुत दूर। नान कहती है, तो तुम कब जाने वाले हो? सुन कहता है, मैं बहुत जल्द जाने वाला हूँ, लेकिन जब तक मैं यहाँ पर रहूँगा तब तक तुम्हारे स्टोर में मदद कर दूँगा। I am sorry, तुम्हें मेरी जगह कोई दूसरा पर्सन ढूंढना होगा। नान कहती है, कोई बात नहीं, मैं दूसरा पर्सन तो ढूंढ लूँगी, लेकिन तुमने मुझसे ये सब अचानक कहा इसलिए मैं थोड़ी सी अपसेट हूँ क्योंकि मैंने इसकी उम्मीद नहीं की थी। सुन कहता है, I am sorry. नान कहती है, तुम्हें माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं समझ सकती हूँ, लेकिन तुम्हें मुझे प्रॉमिस करना होगा। यहाँ से जाने के बाद तुम अक्सर मुझसे मिलते आते रहोगे, क्योंकि ओंगसा भी बहुत जल्द कॉलेज चला जाएगा, इसलिए मैं स्टोर पर अकेली रह जाऊँगी। यह सुनकर सुन कुछ नहीं कहता। तो नान कहती है, तुमने अभी तक मुझे प्रॉमिस नहीं किया है, अगर तुम और ओंगसा दोनों यहाँ से चले जाओगे तो मैं यहाँ पर अकेली रह जाऊँगी और मुझे बहुत ही ज़्यादा अकेला लगेगा। तो यह सब सुनकर फिर से सुन कुछ नहीं कहता और फिर सुन ओंगसा को लेने के लिए उसके स्कूल आ जाता है। ओंगसा वहाँ पर आ जाता है और फिर वह कहता है, मैंने तुमसे कहा था ना कि हम लोग कैफ़े में मिलेंगे। सुन कहता है, कोई बात नहीं, हम लोग साथ में चलते हैं, और तुम अकेले क्यों आए हो, तुम्हारी क्लासमेट कहाँ पर है? ओंगसा कहता है, वो लोग बहुत ही धीरे धीरे चल रहे थे, इसीलिए मैं आगे आया। सुनो ओंगसा का हाथ पकड़ता है और कहता है, तो फिर चलो हम खाने के लिए चलते हैं। ओंगसा कहता है, आज मेरा बायोलॉजी का रिजल्ट आया है। तो फिर सुन उससे स्कोर पूछता है। ओंगसा कहता है, मैंने जितना सोचा था उससे तो काफ़ी ज़्यादा बेटर था, क्योंकि ये सब्जेक्ट तो मुझे पसंद भी नहीं था। सुन कहता है, जब तुम मेहनत करोगे तो तुम्हें रिजल्ट तो अच्छा ही मिलेगा। ओंगसा कहता है, अगर मैंने इतना ही अच्छा किया है तो क्या मुझे रिवॉर्ड मिलेगा? सुन कहता है, बिल्कुल भी नहीं। और यह कहकर वह ओंगसा का हाथ पकड़कर उसे रेस्टोरेंट लेकर आ जाता है। और फिर वो दोनों जब वहाँ होते हैं तो सुन ओंगसा को खाना खिलाने लगता है। ओंगसा कहता है, ये सब क्या है? सुन कहता है, तुम्हारा रिवॉर्ड। तो फिर ओंगसा भी खा लेता है। और फिर ओंगसा सुन से पूछता है कि तुमने कहा था कि कोई तुम्हें यहाँ पर लेकर आया था, तो क्या मैं तुम्हें यहाँ पर लेकर आया था? सुन कहता है, हाँ, तुम्हें मुझे यहाँ पर लेकर आए थे और उस दिन के बाद हम दोनों यहाँ पर लगभग रोज ही आते थे। ओंगसा कहता है, मैंने शायद तुम्हें नहीं बताया होगा ना कि मैं यहाँ पर कैसे आया था। तो यह सुनकर सुन कुछ नहीं कहता, क्योंकि सुन की वजह से ही ओंगसा इस रेस्टोरेंट को जान पाया था। और जब खाने के बाद वो लोग ब्रिज पर खड़े थे तो सुन अपना ब्रेसलेट निकालता है और फिर वह ओंगसा की तरफ बढ़ाते हुए कहता है, ये मेरा बर्थडे गिफ्ट था जो तुमने मुझे दिया था। मैंने इसमें से रिंग निकाल दी थी क्योंकि वह काफ़ी ज़्यादा फनी लग रही थी और ये हम दोनों के प्यार की निशानी है। और यह कहकर वह ओंगसा को दे देता है और उसे कहता है, प्लीज़ ये किसी और को मत देना। ओंगसा रोते हुए कहता है, मैं ऐसा नहीं कर पाऊँगा। तो फिर सुन ओंगसा को हक कर लेता है। अब जब सुन अपने रूम में था तो वह फिर से कैलेंडर को देखने लगता है और कहता है, अब जाने का वक्त हो चुका है। फिर सुन अपने रूम आता है। वहाँ पर नान कुछ वर्क कर रही थी तो वह कहती, क्या तुम यहाँ पर कुछ सामान लेने के लिए आए हो? ओंगसा कहता है, नहीं, बस मैं लास्ट टाइम इस रूम को देखने के लिए आया हूँ। यह सुनकर नान कहती है, क्या लास्ट टाइम? तुम यहाँ पर जब आना चाहो तब आ सकते हो, इसे अपना ही घर समझो और मैं तुम्हारा सामान नीचे लेकर जा रही हूँ और यहाँ से भाग मत जाना क्योंकि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। तो सुन हाँ कहता है और फिर वह वहीं रूम में बैठ जाता है। जब वह उसे टीवी नज़र आता है तो वह वही सब सोचने लगता है जब उसने और ओंगसा ने साथ मिलकर मूवी देखी थी। नाइट में ओंगसा सुन के सहारा लेकर सो रहा था। फिर वह उठकर उसका हाथ पकड़ता है और फिर वह सुन से कहता है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मुझे नहीं पता हम दोनों के बीच एग्जैक्टली क्या हुआ था, लेकिन बस मैं इतना जानता हूँ मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। सुन कहता है, क्या तुम मुझे अपना लव कन्फेस कर रहे हो? तो फिर ओंगसा कहता है, हाँ, क्योंकि मुझे नहीं पता हम दोनों एक दूसरे के साथ कितने दिन और रहेंगे। यह सुनकर सुन भी थोड़ा सा उदास हो जाता है। तभी वहाँ पर नान उन लोगों के लिए ड्रिंक लेकर आ जाती है। ओंगसा कहता है, मेरे लिए सिर्फ सोडा ही क्यों? नान कहती है, क्योंकि तुम्हारे एज के लोग यहीं पीते हैं, अगर मैंने तुम्हें ड्रिंक दे दी तो तुम्हारे पेरेंट्स मुझे बहुत ज़्यादा डांट खिलाएंगे। और फिर हंसते खेलते वो लोग ड्रिंक करने लग जाते हैं। अगले दिन सुन ओंगसा को वहीं डीवीडी स्टोर वाले अंकल के पास लेकर आता है। वहाँ पर ओंगसा मूवीज़ देखने लगता है, उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। तो वह सुन से कहता है, वाह यहाँ पर तो कितनी सारी अच्छी मूवी है। सुन कहता है, इसीलिए तो मैं यहाँ पर तुम्हें लेकर आया हूँ। फिर ओंगसा मूवी सेलेक्ट करने लगता है और सुन बस ओंगसा की तरफ ही देख रहा था और उन दोनों को ऐसे देखते हुए देखकर अंकल भी देख लेता है और फिर वह उनके लिए एक अच्छा सा रोमांटिक सा सॉन्ग चला देता है। नाइट में सुन ने जो भी स्ट्रेटजी बनाई थी वह उसी को जला देता है और फिर वह ओंगसा के बगल में आकर उसे हक करके सो जाता है। अगले दिन वो लोग बस स्टेशन पर बैठे थे। ओंगसा स्कूल नहीं जाना चाहता था तो सुन कहता है, तुम्हें तो स्कूल जाना ही होगा। ओंगसा कहता है, I think मुझे अपने कपड़े तुम्हारे रूम में लेकर आ जाना चाहिए ताकि मैं तुम्हारे रूम में रह जाऊं। तो यह सुनकर सुन कहता है, अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तुम्हें पंच करूँगा। तो ओंगसा अपना गाल आगे करते हुए कहता है, ठीक है तुम मारो मुझे, लेकिन सुन नहीं मारता और वह ओंगसा को किस कर लेता है और इस किस से ओंगसा तो सरप्राइज रह जाता है। सुन कहता है, क्या तुम अभी भी नोटी बनना चाहते हो? ओंगसा कहता है, इसके लिए तो मैं हर दिन नोटी बन सकता हूँ। सुन कहता है, तुम? और तभी बस आ जाती है। ओंगसा जाने लगता है, लेकिन तभी सुन ओंगसा का हाथ पकड़ लेता है और फिर उसके सर को सहलाने लगता है और फिर कहता है, तुम्हें अपना ध्यान रखना होगा और मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। ओंगसा कहता है, और मैं भी तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। यह कहकर ओंगसा बस में बैठ जाता है। वह सुन को मुस्कुराते हुए बाय करता है तो सुन भी उसे मुस्कुराते हुए बाय कर देता है, लेकिन ओंगसा के जाते ही सुन काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाता है। फिर हमें डीवीडी स्टोर वाले अंकल को दिखाया जाता है जिसके पास सुन ने डीवीडी के साथ एक लेटर भी लिख रखा था और जब अंकल देखता है तो वह लेटर ओंगसा के लिए था। तो यह देखकर अंकल कहता है, क्या मैं कोई पोस्टमैन हूँ? और यहीं पे एपिसोड ख़त्म हो जाता है। तो गाइस नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे जब सुन अपनी दुनिया में चला जाएगा तो ओंगसा का क्या रिएक्शन होने वाला है और सुन ने लेटर में क्या लिखा है, ये सब तो हमें नेक्स्ट एपिसोड में ही पता चलेगा। तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.